अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह पाक खुश रखे, ज़िंदगी सेहत दे आपको कामयाब करे। हाँ मेरा बेटा, आज हम 3.1 एक्सरसाइज इंशाअल्लाह ताला कंप्लीट करेंगे अल्लाह के हुक्म से। तो बेटा अभी हमें इसके हमने कितने क्वेश्चन कर लिए थे आपको याद होगा। ये देखें, हमने जो सवालात किए थे उसमें हमने फिफ्थ क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया था यहाँ तक, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम ये सिक्स क्वेश्चन करेंगे और फिर सेवन्थ के पार्ट्स हैं। सेवन्थ तो बहुत आसान है, वैल्यूज़ दे रखी हैं, एक्स फोर है, वाई नाइन है, तो जहाँ जहाँ एक्स है आप फोर माइनस फोर डाल देंगे, जहाँ जहाँ वाई है आप नाइन डाल देंगे और इंशाल्लाह ये भी आपको ईजी लगेगा, ठीक है। अभी हम क्वेश्चन नंबर सिक्स कर रहे हैं। और रूल्स रेगुलेशन याद रखने हैं, ठीक है, भूलना कुछ नहीं है, तभी आप आसानी से इसे कर पाएंगे, क्योंकि है तो आसान ही, मुश्किल नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है लेंदी इन्होंने बहुत कर दिया, बड़े हैं सवालात काफ़ी ना, तो इस वजह से आप तवज्जो से इन्हें समझिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपको समझ आएंगे। जैसा कि आपने पहले किए हैं ये भी आप कर लेंगे इंशाअल्लाह, ठीक है। अभी हम करेंगे एक्सरसाइज लिख लेते हैं, कौन सी चल रही है हमारे पास, three point three point one exercise, ठीक है। ये है, यहाँ कर लेते हैं, जगह भी होगी ना। थ्री पॉइंट वन एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर अभी हमने आपको दिखाया, कौन सा करेंगे हम, क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे, ठीक है, सम नंबर सिक्स जी। अब सम नंबर सिक्स हमारे पास क्या है, आप देखें, है आसान, मुश्किल नहीं है। एक मिनट यहाँ से हम देखें, बुक जो है वो बंद हो गई है, देखते हैं जी। ये है सिक्स, फाइंड द वैल्यू, क्या कहा है आपको, फाइंड द वैल्यू, किसकी value, t plus one oblique t, ठीक है, इसकी वैल्यू मालूम करनी है। जबकि उन्होंने क्या बताया आपको, ये कहा कि t is equal x minus y and oblique x plus y, ठीक है, ये उन्होंने वैल्यू दे दी हमें, हमने अब इसके तहत सवाल को हल करना है। और है भी आसान, वैल्यू पुट करके तो काम करना मुश्किल नहीं है, मेरा ख्याल है आप लोगों को भी समझ आ रहा होगा और आप आसानी से कर लेंगे जी। अब बेटा इसमें देखें हम क्या करेंगे, हमने सबसे पहले क्वेश्चन रख दिया, हमारा ये क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है, t plus one oblique t जी। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ हमने रख-, रखा t plus one oblique t। अब बेटा बस वैल्यू पुट करेंगे, अब हम यहाँ बता देंगे बिकॉज ऊपर ही वैल्यू दे दिए तो बिकॉज भी कहने की ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट आप चला लें। डायरेक्ट अगर हम चलाएंगे तो देखें हम टी की जगह टी की वैल्यू पुट करेंगे। कौन सी वैल्यू है? ये टी की वैल्यू है। हमने क्या पुट किया? X minus y and oblique x plus y. ज़्यादा से ज़्यादा आप ये कह सकते हैं because t is equal x minus y oblique x plus y. ठीक है, हमने ये बता दिया। अब क्या करेंगे भला, ये हमने सिर्फ टी की वैल्यू पुट किया, प्लस हमने वैसा का वैसा लगा दिया, वन हमने वही लगा दिया, एंड ऑब्लिक फिर हम टी की वैल्यू पुट कर देंगे। टी की वैल्यू क्या है? एक्स माइनस वाई है and oblique x plus y है। ठीक है बेटा, इसको देखें मेजर डिवीज़न को थोड़ा सा बड़ा कर दिया करें ताकि आपको पहचान रहे जब डिवीज़न के नीचे डिवीज़न है। अभी हमें क्या करना है, हम कोई भी अपना रूल इस्तेमाल करके अपनी मर्ज़ी से काफ़ी स्टेप है जो हम कर सकते हैं। हम क्यों ना पहले इसे सीधा कर लें। डिवीज़न के नीचे डिवीज़न नहीं होता, होगा तो हम क्या करेंगे, इस मेन डिवीज़न को मल्टीप्लिकेशन में चेंज करें, नीचे वाली रकम को उल्टा कर देंगे। तो हम लिख देते हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा, इज इक्वल डालें, ये तो ऐसा ही रहेगा। ठीक है, एक्स प्लस वाई हमने ऐसा ही लिख दिया, प्लस भी वही लगा दिया। अब ये देखें ये वन है, आप ये दिखाएं ज़रूर, ये डिवीज़न चेंज हो गया मल्टीप्लिकेशन में और नीचे वाली रकम पलट गई, एक्स माइनस वाई ऊपर था वो नीचे चला गया, एक्स प्लस वाई गया है नीचे है तो वो ऊपर आ गया और ये नीचे चला गया। ठीक है, ये हमने रकम को पलटा दिया है। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद वही पुराना तरीका कार आप एलसीएम लेंगे। एलसीएम क्या आ जाएगा आपके पास, एलसीएम पूरे का दोनों को हम क्या करेंगे, एलसीएम हमारे पास ये आएगा। ठीक है, क्या एक प्लस एक माइनस की रकम हम लिख देते हैं, ये रही एलसीएम आ गया एक्स प्लस वाई, एक ये हो गया और एक हो गया एक्स माइनस वाई। ठीक है, एलसीएम, एलसीएम को हम दोनों से कंपेयर करेंगे, एक इस रकम से कंपेयर करेंगे, वन की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, छोड़ दें या एक स्टेप और करेंगे तो बढ़ जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, एक मिनट हम इसे ख़त्म कर ही देते हैं, आप परेशान होंगे, हम वन इंटू ख़त्म करते हैं। देखिए हमने क्या लिखा, एक्स माइनस वाई ऐसा ही लिखा, एक्स प्लस वाई ऐसा ही लिख दिया, ये प्लस लगाया, वन की कोई इंपॉर्टेंस नहीं, छोड़ दें, x plus y and oblique किया एक्स माइनस वाई। ठीक है, आप थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा आपको। हमने वन निकाल दिया कि आप सोचेंगे कि ये वन है तो उससे आपको कन्फ्यूजन ना हो जाए। जी, अब हमें क्या करना है, इसमें एलसीएम लेना है, एलसीएम ले लेते हैं हम डायरेक्ट। एलसीएम क्या आया हमारा, एक्स प्लस वाई आया और क्या आया, एक्स माइनस वाई आया। ठीक है बेटा, अब आप क्या करेंगे, अब कंपैरिजन करेंगे इसके साथ पहले और फिर इसके साथ, और प्लस वैसा ही रहेगा। इसके साथ किया तो प्लस प्लस से कैंसिल हुआ, माइनस का बचा, एक माइनस ये और एक माइनस ये, दोनों माइनस के हो गए। आप इसे क्या करेंगे, ऐसा रख देंगे एक्स माइनस वाई एक हमने ये खुद जो मौजूद था वो रखा, एक ये नीचे से चला गया एक्स माइनस वाई माइनस, ठीक है, प्लस नहीं है, ये माइनस है, एक्स माइनस वाई ये हमने लगा दिया, ठीक है। अब बेटा इसके बाद हमें क्या करना है, क्योंकि प्लस का साइन है, दोनों ब्रैकेट्स को अलग कर लें तो मिडिल ब्रैकेट का यूज़ कर लें, इसे थोड़ा सा बढ़ा लें, दरमियान में प्लस का साइन है, यही प्लस का साइन आ गया। जब एलसीएम को इससे कंपेयर किया तो माइनस माइनस से कट गया, क्या बचा हमारे पास, प्लस का बचा। तो क्या आ गया, हमने ब्रैकेट लगाई, एक्स प्लस वाई लिखा एक मरतबा और एक्स प्लस वाई ये हो गया दूसरी मरतबा, ठीक है, ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। अब क्योंकि दरमियान में प्लस का साइन है तो आप क्या करेंगे, और फिर ये दोनों ब्रैकेट्स के अंदर मल्टीप्लिकेशन है। अब आप ये करें कि हमने आपको जो मल्टीप्लिकेशन का मेथड बताया और जो तरीकाकार आप उसी पर चल लें, क्योंकि वरना मल्टीप्लिकेशन बड़ी है, आप कहीं ये ना हो कि इसमें कोई मिस्टेक कर दें। मीन्स आप क्या करेंगे, आप इसमें ये ऑब्लिक देखें हमने एज it लगा दिया, ऑब्लिक जैसा था हमने वही लगा दिया है, और हमने एलसीएम भी वैसा ही लिख दिया है, ठीक है। अब ये है ऊपर वाली जो रकम आपको दे रखी है उसका आपने करना है हिसाब किताब। एक बाहर रख लें एक्स और दूसरी ब्रैकेट रखें पूरी अंदर, एक्स माइनस वाई पूरा अंदर रखा, जिसे बाहर रखा उसका दूसरा साथी माइनस वाई बाहर रखा, और जो पहले अंदर रखी थी वही ब्रैकेट दोबारा से अंदर रख दी, ठीक है। और क्योंकि दो ब्रैकेट का खेल चल रहा है इसे ऐसा कर दें, प्लस का साइन है प्लस लगा दें, यहाँ भी यही करें, एक ब्रैकेट क्या बाहर के लिए रख लें, एक्स बाहर के लिए रखा और एक्स प्लस वाई अंदर आ गया, इसी का क्या प्लस वाई बाहर रखा और एक्स प्लस वाई अंदर चला गया, ठीक है बेटा। अब हमने क्या करना है, ऑब्लिक को थोड़ा सा बढ़ा दें जी। अब क्या करेंगे भला, अब हम क्योंकि अगर इसको ऊपर ले जाएंगे क्वेश्चन को तो वहाँ हो सकता है आपको कन्फ्यूजन, हम यहीं से इसको आगे चलाते हैं, पिछला आपने नोट कर लिया है तो इस वजह से यहाँ से अब क्या करेंगे, अब मल्टीप्लाई कर लें। अब मल्टीप्लिकेशन में हमने जब एक बाहर एक अंदर रखा है तो हमारे पास क्या आ गया, देखें एक्स एक्स क्या बना, पहले हम ऑब्लिक लगा लें, हाँ ये रहा, ये हमने ऑब्लिक लगाया, एक्स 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 स्क्वायर, इससे मल्टीप्लाई करें माइनस एक्स वाई, ठीक है, minus x y minus x y, और क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, बार माइनस का साइन अंदर का बदल गया, वाई वाई क्या हो गया वाई स्क्वायर हो गया। ब्रैकेट अपनी जगह रहेगी, इसे एंड में ख़त्म करेंगे, ठीक है। इसके बाद जो प्लस का साइन है इसको नहीं भूलना है, इस साइन को, वरना मिस्टेक हो जाएगी। यहाँ भी हमने क्या किया, ब्रैकेट बनाई x x x square and plus x y plus x y plus x y and plus y square, ठीक है। क्योंकि एलसीएम जैसा है एज it वैसा का वैसा लिख दिया जाएगा, क्योंकि इसका फ़िलहाल इस वक्त कोई काम नहीं है। हम इसे मिलाएंगे, इकट्ठा कर देंगे, आगे चल के शायद इसमें से कुछ यूज़ हो जाए, इसलिए हमने इसको छोड़ दिया है, ठीक है बेटा। अभी हमें क्या करना है, अब यहाँ से आप दरमियान में प्लस का साइन है, आप इन्हें खोल दें या आप पहले प्लस माइनस कर लें, आपकी मर्ज़ी है। अगर प्लस माइनस कर लेते हैं पहले, ब्रैकेट को सिंप्लीफाई करते हैं खोलने से पहले, ठीक है। तो हमने ये देखिए, ये हमने ऑब्लिक लगा दिया। अब क्या होगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर तो ऐसा ही लिखे जाएगा, माइनस माइनस प्लस, लेकिन साइन माइनस का वन और one two, two X Y बन गया, एंड प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज, प्लस का साइन है वैसे ही लगा दिया। यहाँ क्या होगा, एक्स स्क्वायर ऐसा ही लगा है, प्लस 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 एक और एक दो, टू एक्स वाई ये बन गया, एंड प्लस वाई स्क्वायर बन गया, ठीक है। ये है आप मिडिल ब्रैकेट लगा दें या स्मॉल ब्रैकेट लगाएं, आपकी मर्ज़ी है। एलसीएम को हम एज it लिख देंगे, जैसा है वैसा का वैसा लिख दिया जाएगा एलसीएम। इसे बाद में हम जमा कर लेंगे, इकट्ठा कर लेंगे, ठीक है। यूँ किया। और चाहें तो यहाँ आपका काम ख़त्म हो गया एलसीएम का, आप यहीं चाहें तो इसे इकट्ठा कर लें। कैसे, दोनों रकमें बिल्कुल एक जैसी, एक में प्लस एक में माइनस, तो पहली का स्क्वायर और ये माइनस दूसरी का स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। अब देखें क्या करेंगे, अब प्लस का साइन है, अब सारे को आप मिला दें, एक जैसा कर दें, साइन से मल्टीप्लाई करें, क्या आ गया, X square minus two X Y plus Y square, इसके बाद क्या होगा, plus X square plus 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 two X Y and plus Y square, हमने मिला दिया। अब कोई कैंसिल होता तो कैंसिल कर दें आप जी। कैंसिल कौन सा होगा, ये देखें, ये रहा माइनस का टू एक्स वाई प्लस का टू एक्स वाई, ठीक है, ये कैंसिल हो गया हमारे पास। और कुछ कैंसिल होता है देख लें गौर से, कुछ कैंसिल होता है तो नहीं होता कैंसिल, चलें जी ठीक है, फिर ऐसे ही छोड़ देते हैं। अब हम इसे क्या करेंगे, आगे चलाएंगे, कैंसिल तो नहीं हो रहा है, आगे किस तरीके से, अब आप चेक करेंगे क्या बन जाएगा इसमें, क्या होगा इसमें, हाँ शाबाश, देखें गौर करें क्या बन जाएगा। देखिए एक तो एक्स स्क्वायर बचा, एक प्लस वाई स्क्वायर बचा, फिर एक्स स्क्वायर फिर वाई स्क्वायर बच गए ना, ये आपको बचे हुए नज़र आ रहे हैं ना, हमने वही लिख देने हैं। ये हमने एलसीएम को हम क्लोज कर रहे हैं, हमने क्या किया, इसे X square minus Y square ऐसा कर दिया है। अब यहाँ पर क्या करेंगे आप, बचे हुए लिखेंगे, एक एक्स स्क्वायर ये रहा, प्लस का वाई स्क्वायर है ये, ये प्लस का एक्स स्क्वायर है और ये भी प्लस का वाई स्क्वायर है। इसको चाहें तो सेट करें, एक दूसरे के पास रखें और उसके बाद इसे प्लस माइनस कर लें या डायरेक्ट कर लें, आपकी मर्ज़ी है जी। ये हो गया। अब हम इस तरफ चला लेते हैं, इतनी जगह नहीं, यहाँ ले आते हैं। अब क्या होगा हमारे पास, देखिए वन और वन टू, यानी टू एक्स स्क्वायर हो गया, two X square and plus क्या है, वन और one two, two Y square बन गया ये, एंड ऑब्लिक में X square minus Y square, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब कुछ नज़र आ रहा है आपको इसमें करने को? जी बिल्कुल नज़र आ रहा है। कॉमन जब तक निकलता रहेगा हम निकालते रहेंगे। टू कॉमन है दोनों में, टू को हमने बाहर निकाला, क्या बचा, X square plus Y square एंड ऑब्लिक में क्या आ जाएगा, ये जो आपका एलसीएम है वही आ जाएगा, ये रहा x square minus y square. ठीक है बेटा, समझ आया है? है आसान, बस थोड़ा सा बड़ा है, कोई मुश्किल नहीं है इसमें। इसके बाद हम नेक्स्ट करें, इसके बाद वाले क्वेश्चन कौन से होंगे? ठीक है बेटा, इसके बाद कौन सा हमारा क्वेश्चन है? हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। हमने ये सेवन बना दिया, क्वेश्चन नंबर सेवन है, और हम यहाँ से ये मिटा देते हैं क्योंकि ये हो गया सवाल। अब हमें इसमें क्या करना है, इसमें हमें ये करना है कि हमने वैल्यू पुट कर देनी है। देखें जैसे हम आपको करके बता रहे हैं, क्या है हमारे पास क्वेश्चन? क्वेश्चन है five, five x plus y, ठीक है, five x plus y and oblique three x square under root y and plus six. ठीक है, क्वेश्चन देख लें एक मरतबा। जी बिल्कुल यही क्वेश्चन है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने का क्या तरीका होगा, उन्होंने आपको वैल्यू दे रखी है, क्वेश्चन तो हमने लिख लिया लेकिन साथ हमने वैल्यू नहीं लिखी। अब हम वैल्यू लिख रहे हैं। वो क्या कह रहे हैं, ये क्वेश्चन है इफ़, इफ़ क्या एक्स माइनस फोर है, x is equal minus four, ये हो गया, कॉमा लगा दें, और वाई क्या है, वाई इज इक्वल नाइन है। मीन्स क्वेश्चन में जहाँ एक्स होगा वहाँ पर आप क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे, जहाँ वाई होगा वहाँ पर आप वाई की वैल्यू पुट कर देंगे। आपने ये काम करना है। ठीक है, अब ये करें, आसान है बिल्कुल जी। अब क्या होगा इसमें हमारे पास, हम देखें क्या कर सकते हैं, जो पॉसिबल होगा हम वो करेंगे। हम सबसे पहले तो वैल्यूज़ रखेंगे। देखिए हमने फाइव जैसा था एज it हमने वैसा ही रख देना फाइव को, ये फाइव तो वैसा ही हो गया, ब्रैकेट बना ली, एक्स की जगह क्या आ जाएगा, माइनस फोर आ जाएगा। ठीक है, और फिर क्या है, वैल्यू हमेशा ब्रैकेट में ऐसे पुट होगी, फिर क्या है प्लस का साइन है, और वाई क्या है, वाई नाइन है, वाई कितना है, वाई नाइन दिया हुआ है, तो हमने वाई की जगह नाइन पुट कर दिया। ठीक है, अब थ्री हमने ऐसा ही लिखा, एक्स की जगह, एक्स स्क्वायर की जगह कौन सी वैल्यू आ जाएगी, माइनस फोर आ जाएगा, माइनस फोर है और ये एक्स स्क्वायर है, और फिर अंडर रूट वैसा ही लगा दिया, और वाई हमारे पास क्या है, नाइन है, तो हमने यहाँ नाइन पुट कर दिया। ठीक है, वाई क्या है हमारे पास नाइन है, तो अंडर रूट में नाइन पुट किया, प्लस का सिक्स, हमने प्लस का सिक्स ऐसे ही लगा दिया।
ठीक है, क्या किया, कुछ भी नहीं, एक्स वाई जेड जो भी होगा उसकी जगह उसकी वैल्यू पुट कर दें। हमारे पास ये वैल्यू बन गई है। अब आप इसे सॉल्व करें, क्या बनेगा, किस तरीके से सॉल्व होगा। देखिए ऐसे सॉल्व होगा कि इस इक्वल लगाया, ये हमने ऐसा किया और यहाँ प्लस माइनस माइनस कितना बचा, वन गया, बाकी हमारे पास क्या बचा, देख प्लस माइनस, ये पहले मल्टीप्लाई होगा, मल्टीप्लाई होगा पहले, कैसे मल्टीप्लाई होगा, आप इनको आपस में सेम कर लें, मल्टीप्लाई कर लें, क्या बनेगा, फाइव फोर ज़ा कितना आएगा, हाँ शाबाश पढ़ें टेबल, ट्वेंटी है, ठीक है। लेकिन आप यहाँ ऐसा करें कि आप इसको वैल्यू को बजाय इसके कि इसको यूँ चलाएं, आप इसको ब्रैकेट को पहले सॉल्व कर दें। देखिए ये ब्रैकेट है, इसको बल्कि आप इकट्ठा कर लेते ताकि आपको बात समझ आ जाए। देखिए ब्रैकेट में वैल्यू है ना, तो हमने ऐसे ही रख दिया, एक्स की जगह माइनस फोर रख दिया, प्लस का साइन लगा, वाई की जगह हमने क्या किया, वहाँ पर हमने नाइन रख दिया है। अब ये हो गया, इसको ऐसा चला लेते हैं, ठीक है, ऐसे आपको समझ आ जाएगा ये आसानी से। देखिए फाइव हमने वही रख दिया है, प्लस माइनस माइनस नाइन में से फोर गए, बाकी बचे क्या फाइव, और किसके प्लस के फाइव बच गया ये प्लस का। एंड ऑब्लिक में थ्री हमने दिया हुआ था, ऐसा ही लिख दिया, और ये थ्री के साथ ये हमारे पास क्या है थ्री, और यहाँ ये हमने क्या लिखा है, वाई की वैल्यू पुट की हुई है फोर है। अब फोर के ऊपर देखिए स्क्वायर दिया हुआ है, square means four into four means हम क्या करेंगे सिक्सटीन हो जाएगा, हो जाएगा। अंडर रूट में नाइन है, थ्री थ्री ज़ा नाइन है, तो इसको हम यहाँ पेयर दिखा देते हैं, वरना आप ऐसा ना हो कि गड़बड़ कर दें। ये हमने लिखा इस तरीके से, ठीक है। और इसके साथ में क्या है, ये देखिए प्लस सिक्स भी दिया हुआ है, इसको बढ़ा दें थोड़ा सा जी। अब हमें क्या करना है, फाइव फाइव सा ट्वेंटी फाइव, ये हमने ट्वेंटी फाइव कर लिया। ऑब्लिक में क्या आ जाएगा, इनको आपस में सोलह तिया यानी सिक्सटीन थ्री ज़ा या थ्री सिक्सटीन ज़ा कितना बन जाएगा, फोर्टी एट बन जाएगा, हो गया ये फोर्टी एट। और इंटू क्या आ जाएगा वापस, ये पेयर है, पेयर में से एक बाहर आएगा तो ये एक बाहर आ गया, ठीक है, और प्लस का सिक्स ये जो था वो रखा गया। जब पेयर होता है ना और बाहर निकलता है ना तो ये एक रह जाता है, दो में से एक बच जाता है जी। अब हम क्या करेंगे भला, अब आप इसे आपस में देख लें करके सॉल्व, कहीं कटता है कहीं प्लस माइनस होता है, वो सारा आप कर लें। इस इक्वल में क्या आ जाएगा, जब आप इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे ना, इन दोनों को मल्टीप्लाई, फिर आंसर आ गया, उसको प्लस कर लेना है, तो ये आपके पास आ जाएगा, इनका आंसर वन फोर्टी फोर आ जाएगा, और प्लस का सिक्स ये रहा, प्लस का सिक्स, ठीक है। अब ऊपर देखते हैं, ऊपर तो कुछ नहीं कर सकते, यही ट्वेंटी फाइव ही रहेगा। अब यहाँ पर आप क्या करोगे, इस इक्वल लगाएं और ट्वेंटी फाइव तो अकेला है बेचारा, ये गरीबी है, वैसा ही बैठा रहेगा। और नीचे क्या है आपके पास, जो वैल्यूज़ दे रखी हैं इनको आप आपस में क्या करो, प्लस कर लो, तो ये क्या बन जाएगा, वन फिफ्टी बन जाएगा। हो गया वन फिफ्टी। अब इन्हें कैंसिल आउट कर दें, फाइव से कर दें, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड ज़ीरो ऐसा कैसा आ गया, ठीक है। अब कैंसिल करें, फाइव सिक्स ज़ा, ये वन ज़ा और ये सिक्स ज़ा, मीन्स हमारे पास क्या आ गया है, वन ऑब्लिक सिक्स इसका आंसर है। ठीक है, यानी ऐसे आपने हर सवाल में वैल्यू पुट करनी है बस, और कुछ भी नहीं करना है। वैल्यू पुट करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। या तो ये ठीक है काफ़ी है, अगर ना काफ़ी है तो हम अपने बोर्ड के ऊपर सारे सवाल कर लेंगे और फिर हम आपको समझा देंगे। ठीक है, आप अपना बहुत ख्याल रखें, सवालात की प्रैक्टिस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि आपको सारे सवालात आ जाएं। बाकी अगर आपको आते हैं तो वेल एंड गुड, सब इसी पैटर्न पर है, और अगर नहीं आते तो इंशाअल्लाह ताला आप बता दें हमें कमेंट्स बॉक्स में, हम अपलोड कर देंगे। ठीक है बेटा, ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।